Hello students, welcome back to my channel. मेरा नाम है meenamalik और आपका मेरे यूट्यूब चैनल StudY LoveR पर स्वागत है। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर भी क्लिक करना बिल्कुल मत भूलें, जिससे आपको मेरी वीडियोस की हर नई नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो चलिए अब आज हम पढ़ते हैं हमारी जो 1.5 एक्सरसाइज के कुछ हमारे रिमेनिंग एग्जाम्पल रहते हैं नाइन्थ क्लास के। जो नाइन्थ क्लास की हमने फर्स्ट चैप्टर स्टार्ट किया था उसके हम 1.5 एक्सरसाइज के पास पहुंच चुके हैं। उसका बेसिक इंट्रोडक्शन हमने ले लिया था और उसके अंदर हमने क्या क्या डिस्कस किए थे कि जो हमारी प्रॉपर्टीज़ होती हैं इरेशनल नंबर की, और जब हम दो इरेशनल नंबर को ऐड करते हैं, माइनस करते हैं, डिवाइड करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं, तो हमारे पास रिजल्ट रैशनल नंबर भी आ सकता है और इरेशनल नंबर भी आ सकता है। और अगर हम एक इरेशनल नंबर लें, एक रैशनल नंबर लें, उन दोनों को अगर दोनों को ऐड करेंगे, माइनस करेंगे, डिवाइड करेंगे और मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें रिजल्ट सिर्फ इरेशनल नंबर ही मिलेगा। फिर उसके बाद हमने ये कुछ प्रॉपर्टीज़ भी डिस्कस की थी जो आपको यहाँ पे शो भी हो रही है स्क्रीन पे, ठीक है। तो आज हम क्या करेंगे, इन्हीं प्रॉपर्टीज़ के जो क्वेश्चन है वो सोल्व करेंगे। जैसे अभी जो आपका एक एग्जाम्पल है यहाँ पे सिक्सटीन, एग्जाम्पल नंबर सिक्सटीन, उसके अंदर आपको दिया हुआ है यहाँ पे five plus root seven into two plus root five. अब ये आपके पास कौन सी वाली आइडेंटिटी है, मीन्स जो हमने प्रॉपर्टी पढ़ी है वो, तो ये कौन सी प्रॉपर्टी से मैच कर रहा है यहाँ पे आइडेंटिटी से। ये देखो आपको यहाँ पे दिख रहा है ये ए बी सी डी, हमारे पास चार की चार जो आइडेंटिटी है वो क्या है, अलग अलग हैं, ठीक है। तो इसका मतलब यहाँ पे हमारी कौन सी आइडेंटिटी लगेगी, ये फिफ्थ वाली आइडेंटिटी लगेगी जिसके अंदर हमने ये ऐसे किया था, ठीक है। तो अब ये अगर आपको ये याद तो रह जाती है तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं याद रहती तो आप इसको डायरेक्ट भी सोल्व कर सकते हो। यहाँ से इसको पहले इससे मल्टीप्लाई, फिर इससे इससे मल्टीप्लाई, फिर इससे मल्टीप्लाई, फिर इससे मल्टीप्लाई। और जैसे कि इनके बीच में साइन नज़र आ रहे हैं हमें, साइन आएंगे इनके बीच में सारे प्लस के, क्योंकि यहाँ पे कोई माइनस नहीं है। अगर एक इनमें नेगेटिव होता तो फिर साइन चेंज हो जाते, जहाँ जहाँ हमारे पास अंडर रूट फाइव के साथ मल्टीप्लाई होती वहाँ पर हमारे पास नेगेटिव साइन आता। तो अब अगर हम इसको सोल्व करें तो क्या बनेगा हमारे पास, स्टेप टू स्टेप सोल्व करेंगे। फाइव टू जा ten plus five root five two root seven, और इसकी जब इसके साथ मल्टीप्लाई करवाएंगे तो यहाँ पे हमारी जो फर्स्ट आइडेंटिटी थी, जैसे कि हमने देखा था under root A into under root B है, तो हम दोनों को मल्टीप्लाई करवा के लिख सकते हैं, ठीक है। जैसे हमने वहाँ पे पढ़ा भी था under root three into under root five under root fifteen हो जाता है हमारा, ऐसे ही हम इन दोनों की भी मल्टीप्लाई करवा देंगे यहाँ से। तो हमारे पास क्या आया यहाँ से, ten plus five root five plus two root seven, और जब इन दोनों की मल्टीप्लाई करवाएंगे तो यहाँ से आएगा अंडर रूट थर्टी फाइव, ठीक है। तो ऐसे करके हम इनको सोल्व कर सकते हैं। तो ये हमने यहाँ पे दो आइडेंटिटी यूज़ की, फिफ्थ आइडेंटिटी यूज़ की और साथ में फर्स्ट आइडेंटिटी यूज़ की, ठीक है। उन दोनों को यूज़ करके हमने इसको सोल्व किया। अब उसके बाद जो हमारे पास नेक्स्ट पार्ट है इस इस एग्जाम्पल का, जो आपकी बुक में सिक्सटीन एग्जाम्पल दिया हुआ है, उसका जो नेक्स्ट पार्ट है, नेक्स्ट पार्ट में हमें दिया हुआ है यहाँ पे five plus under root five into five minus under root five. अब यहाँ पे ए और बी की जो टर्म है वो सेम है, जैसे कि हमने ये आइडेंटिटी पढ़ी थी a plus under root b, a minus under root b, तो इसको जब सोल्व करेंगे तो ये ए स्क्वायर माइनस बी के इक्वल आएगा। तो हम डायरेक्ट यहाँ पे, ये हमारी कौन सी थी, ये हमारी फोर्थ आइडेंटिटी थी, हम डायरेक्ट ये भी लगा सकते हैं। अगर हम ये लगाएंगे तो यहाँ पे फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव और बी हमारी यहाँ पे फाइव है, तो ट्वेंटी फाइव में से फाइव गए, यहाँ पे बच गए हमारे ट्वेंटी। अगर हमें यहाँ ये आइडेंटिटी नहीं याद होती तो हम क्या करेंगे, फाइव की फाइव के साथ मल्टीप्लाई ट्वेंटी फाइव, फाइव की रूट फाइव के साथ मल्टीप्लाई, बट नेगेटिव आ जाएगा क्योंकि यहाँ पे ये नेगेटिव है हमारे पास, ठीक है। तो फाइव रूट फाइव, ऐसे ही यहाँ से प्लस का फाइव रूट फाइव और फिर इसकी इसके साथ मल्टीप्लाई करवाएंगे तो माइनस का रूट फाइव का स्क्वायर, और स्क्वायर से यहाँ रूट कैंसिल, और ये सेम चीज़ है तो ये एक दूसरे को कैंसिल कर देंगी। यहाँ आएगा ट्वेंटी फाइव माइनस फाइव जो किसके इक्वल आएगा, ट्वेंटी के इक्वल आएगा, जैसे कि यहाँ पे आया, ठीक है। तो ये हमारा क्या है, बिल्कुल सेम ऐसे भी कर सकते हैं। अब उसके बाद हमें क्या करना है, अगर ये तब की बात है, हमें अगर आइडेंटिटी ना याद रहे, अगर आइडेंटिटी याद है तो हम डायरेक्ट लगा देंगे, ठीक है, या फिर क्या करेंगे, पहले आइडेंटिटी की तरह सोल्व कर लेंगे, सोल्व करने के बाद फिर इसमें आइडेंटिटी अप्लाई कर देंगे, ठीक है। फिर उसके बाद जो है हमारे पास root three plus root seven का होल स्क्वायर। अब ये हमारे पास कौन सा है, under root a plus under root b की होल स्क्वायर, जो हमने लास्ट आइडेंटिटी पढ़ी थी वो वाली है, ठीक है। तो इसको भी हम ऐसे ही सोल्व कर सकते हैं, जैसे कि मैंने आपको यहाँ पे बताया भी था कि जो हमारा ये under root a plus under root a under root a plus under root b का होल स्क्वायर है, इसको हम ऐसे ओपन कर सकते हैं। फिर इनकी हमने मल्टीप्लाई करवाई थी तो ये हमारा ये कुछ आया था। अब क्या करेंगे, हम इसके अंदर अपनी वैल्यूज़ पुट कर देंगे तो हमारे देख लेंगे सॉल्यूशन क्या आता है यहाँ से। तो हमने यहाँ पे जब वैल्यू पुट की तो ये हमारे पास क्या सॉल्यूशन आएगा, ए हमारी क्या है यहाँ पे अंडर रूट थ्री, तो यहाँ पे ए, यहाँ पे ए हमारी क्या है अंडर रूट थ्री है, ठीक है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, अंडर रूट थ्री का स्क्वायर करना पड़ेगा, क्योंकि ये स्क्वायर आएगा ना यहाँ पे इसके साथ मल्टीप्लाई, जो हमने ऑलरेडी कैंसिल आउट कर दिया था यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, अंडर रूट ए का ए बन गया, मीन्स ये इसका स्क्वायर ले लिया इन्होंने, तो यहाँ पे बनेगा हमारा ए का स्क्वायर, अंडर रूट ए का square plus two under root a b plus under root b का स्क्वायर। तो यहाँ पे भी ऐसे करेंगे, यहाँ पे ऐसे करेंगे तो यहाँ पे क्या बनेगा, अंडर रूट थ्री का square two under root three under root seven plus under root seven का स्क्वायर, स्क्वायर स्क्वायर के साथ अंडर रूट कैंसिल, और इसको हम क्या मल्टीप्लाई करवा लेंगे, सेवन थ्री जो हमें पता है ट्वेंटी वन होता है, और twenty one under root twenty one रहेगा यहाँ पे, तो यहाँ थ्री plus two under root twenty one plus seven, seven और three ten plus two under root twenty one. तो ये हमारे यहाँ पे क्या आएगा, आंसर आएगा। अब उसके बाद जो हमारे पास नेक्स्ट एग्जाम्पल है वो है under root eleven minus under root seven, और इसकी मल्टीप्लाई हमें करवानी है under root eleven plus under root seven के साथ। तो अब ये हमारे पास है ए माइनस बी और ए प्लस बी वाला फॉर्मूला। अब इसका भी हमने सॉल्यूशन देखा था, इसकी इसमें जो आइडेंटिटी देखी थी हमने वो आइडेंटिटी क्या आई थी हमारी, ए माइनस बी आई थी। ये हमारी थर्ड आइडेंटिटी थी जो आपको यहाँ पे शो भी हो रखी होगी, ये वाली आइडेंटिटी थी हमारी ए माइनस बी करके, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, ये वाली अप्लाई करेंगे इसके अंदर। इसको अप्लाई करते हुए अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे आंसर कैलकुलेट करेंगे ए माइनस बी। ए हमारा यहाँ पे क्या है, इलेवन है, और बी हमारा यहाँ पे क्या है, सेवन है। तो इलेवन में से सेवन गए, यहाँ पे हमारा आंसर क्या आएगा, फोर आएगा, ठीक है। तो ऐसे करके हम डायरेक्ट अपने आंसर कैलकुलेट कर सकते हैं अगर हमें यहाँ पे आइडेंटिटी याद हो या फिर हमें स, आ, समझ में भी आ रखी हो कि कैसे सोल्व हो रखी है तो हम कर लेंगे, हमें यहाँ पे रट्टा मारने की भी ज़रूरत नहीं है। अब उसके बाद है रैशनलाइज द डेनोमिनेटर। अब हमें क्या करना है, रैशनलाइज करना सीखना है। तो ये आपकी क्या है, सेवनटीन जो आपका एग्जाम्पल है उसके अंदर दिया हुआ है रैशनलाइजेशन। रैशनलाइजेशन का रोल क्या है यहाँ पे, अगर हमें नीचे डिवाइड में कोई टर्म आ जाती है, जैसे हमने लास्ट क्लास अगर आपने मेरी वो नहीं देखी, आपको क्या है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पूरी जो प्लेलिस्ट है उसका लिंक मिल जाएगा और जितनी भी इससे रिलेटेड मैंने वीडियोस अपलोड की हुई हैं आपको वहाँ पे देखने को मिल जाएंगी। तो हमने जो लास्ट वीडियो डिस्कस की थी, तो लास्ट क्लास में जब हमने डिस्कस किया था तो हमने डिवीज़न किया था एक जगह, हम हमारे पास क्या आया था, सेवन बाई रूट फाइव आया था। और रूट फाइव की वैल्यू जैसे हमने जब पॉइंटों में डेसिमल फॉर्म में निकाली थी तो हमारी आई थी वो वैल्यू कितनी, two point two two point two three six आई थी हमारी सेवन बाई रूट फाइव की वैल्यू। तो अगर ऐसा है तो इसको सोल्व करना था, तो ऐसे तो हम नहीं सोल्व कर सकते थे क्योंकि हमें ये पता था नॉन टर्मिनेटिंग था, तो हमने ऐसे ही बोल दिया था कि ये क्या है हमारा Irrational नंबर है, क्योंकि जब एक Irrational नंबर से डिवाइड हो रहा है तो। लेकिन अब इसको हमें क्या करना पड़ेगा, पहले हमें इसको चेंज करना पड़ेगा कि हमारा बाय में अंडर रूट फाइव नहीं आना चाहिए। हम ये क्या करना है, हमें ऊपर हमारे पास पॉसिबल हो सकता है लेकिन डिवाइड में पॉसिबल नहीं हो सकता। मीन्स हम इसको ऐसे तो लिख सकते हैं रूट फाइव बाई सेवन, लेकिन ये चीज़ हमारे पास पॉसिबल ही नहीं हो सकती। तो अगर है तो हमें इसको क्या करना पड़ेगा, रैशनलाइज करना पड़ेगा, इस टर्म को नीचे से ख़त्म करना पड़ेगा। तो इसको ख़त्म करने के लिए अब हम इसके अंदर क्या करते हैं, तो उसी जो प्रोसेसिंग है उसी को हम बोलते हैं रैशनलाइज, कि हम उसको रैशनलाइज करेंगे। रैशनलाइज में प्रोसेसिंग में क्या होता है, जो हमारा डेनोमिनेटर होता है उससे ही हम मल्टीप्लाई और डिवाइड कर लेते हैं, ठीक है। और अगर दो एडिशन और मल्टी सब्ट्रैक्शन में दे रखे हो तो उनके साइन चेंज करके करते हैं। अब देखिए आगे पा, अगले पार्ट में हम डिस्कस करते हैं वन बाय वन कि कैसे हम रैशनलाइज करते हैं हमारे जो ये Irrational नंबर होते हैं इनको। तो जैसे हमारे पास जो Irrational नंबर दे रखा है, पहले पहले दे रखा है हमारे पास, ये आपके एग्जाम्पल एटीन में है, आप देख सकते हो आपकी बुक में। तो एग्जाम्पल एटीन में आपको दिया हुआ है one by सॉरी एटीन से पहले सेवनटीन है, चलो पहले एटीन ही कर लेते हैं। ये है हमारा one by two under root three और इधर लिख लेते हैं हम जो हमारा एग्जाम्पल सेवनटीन है वो। तो एग्जाम्पल सेवनटीन में हमें दिया हुआ वन बाई रूट टू। पहले ये करते हैं वन बाई रूट टू क्योंकि ये आसान है और इजी भी है, ये इससे ये इससे ही रिलेटेड है। जब ये आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा तो आप ऑटोमेटिकली इसको डायरेक्ट ही सॉल्व कर सकते हो, आपको अच्छे से समझ में और भी बेस्ट आएगा। ठीक है, तो पहले हम क्या करेंगे, इसको रैशनलाइज करने के लिए इसी से जो डेनोमिनेटर होता है इसी से मल्टीप्लाई और इसी से डिवाइड करवाएंगे। तो मीन्स हमारे पास वन बाई रूट टू है तो हमने रूट टू से मल्टीप्लाई और रूट टू से डिवाइड, क्योंकि डेनोमिनेटर रूट टू है यहाँ पे। डेनोमिनेटर बोलते किसको है, हमारे हर को बोलते हैं, जो हमारे नीचे वाली टर्म होती है, जैसे ये अंश होता है, ये हर होता है, ये न्यूमरेटर होता है, ये डेनोमिनेटर होता है। तो जो हमारा डेनोमिनेटर होता है उसी के साथ मल्टीप्लाई और डिवाइड। तो अब ये तो हमारे पास स्क्वायर की फॉर्म में आ जाएगा, तो ऊपर तो हमारे पास अंडर रूट टू है और नीचे ये स्क्वायर हो जाएगा क्योंकि दो हो गए मल्टीप्लाई में, तो स्क्वायर से रूट कैंसिल, तो इससे हमारी जो रूट वाली टर्म थी वो नीचे से ख़त्म हो चुकी है। तो इसको हम क्या कैसे लिख सकते हैं, under root two by two. तो ये क्या है, हमारी रैशनलाइज टर्म है जो हमने one by under root two लिखी। और इसको हम इस पहले हम one by under root two को ईजिली हम लोकेट नहीं कर कर सकते थे, लेकिन इसको अच्छे से लोकेट कर सकते हैं हम नंबर लाइन के ऊपर। ठीक है, अब उसके बाद है हम क्या करेंगे यहाँ पे, Rationalize the denominator. अब ये वाला करेंगे हम, इसके अंदर अब हमें क्या करना पड़ेगा, जैसे हमारे पास one by two under root three है, तो अभी इसके अंदर अभी मैंने थोड़ी देर पहले क्या बताया था कि अगर प्लस वाली टर्म्स आती हैं तो हमें साइन चेंज करके रैशनलाइज करना होता है, कि जैसे ये प्लस में है तो हम क्या करेंगे माइनस वाले से। क्यों करते हैं ऐसा ऐसा अब जब हम सोल्व कर लेंगे तो सोल्व करते करते आपको इस क्वेश्चन का आंसर मिलेगा कि हम साइन क्यों चेंज कर रहे हैं फिर इसके अंदर। तो यहाँ पे क्या करेंगे, टू माइनस रूट थ्री से मल्टीप्लाई, टू माइनस रूट थ्री से डिवाइड। अब क्या किया, ये ऊपर वाला टू माइनस रूट थ्री तो ऐसे कैसा, लेकिन ये टू प्लस रूट थ्री, ये टू माइनस रूट थ्री, ये हमारी एक आइडेंटिटी बन गई। अगर आपको शो रखा नज़र आ रहा हो, ठीक है, ये हमारी क्या है, एक आइडेंटिटी बन गई। अब देखो मैं आपको कंपेयर करवाती हूँ हमारी आइडेंटिटी के साथ इस चीज़ को। कैसे करेंगे हम आइडेंटिटी के साथ, जैसे देखो हमने ना कम जो आइडेंटिटी पढ़ी है वो हमारे पास कौन कौन सी थी, हमारे पास एक आइडेंटिटी थी कि अगर क्या हो under root a plus under root b, under root a plus under root b का होल स्क्वायर। एक तो आइडेंटिटी ये थी, एक आइडेंटिटी ये थी under root a plus under root b और इनटू में under root a minus under root b. जब इसको तो सोल्व करते हैं तो हमारे पास आता है a plus b plus two under root a b, ठीक है। लेकिन जब इसको सोल्व करते हैं तब हमारे पास आता है ए माइनस बी। तो सबसे इजी सॉल्यूशन कौन से का है, इसका है, क्योंकि इसके अंदर तो फिर भी हमारे पास क्या क्या रहा, अंडर रूट वाली टर्म बच गई ना, ठीक है। अगर हम यहाँ पे सेम से मल्टीप्लाई करवाते फिर तो स्क्वायर हो जाता और उसको ओपन करते तो ऐसे आता, तो मीन्स ये तो पॉसिबल था नहीं, ये तो हम यहाँ पे यूज़ कर नहीं सकते थे।
लेकिन अगर हम क्या करें, अपोजिट साइन वाली से मल्टीप्लाई करवाते हैं तो यहाँ पे हमारे पास एक सिंपलेस्ट फॉर्म आती, तो वो यहाँ पे इसलिए हमने ये क्या किया, यहाँ पे यही अप्लाई की, ठीक है। तो ये वाली आइडेंटिटी हम यहाँ पे अप्लाई करेंगे। तो अब यहाँ पे क्या किया हमने, टू माइनस अंडर रूट थ्री तो रख दिया ऐसे कैसा। अब जो ये वाली टर्म है इन दोनों को मल्टीप्लाई करवाएंगे, ये आइडेंटिटी लगेगी इसके अंदर। तो यहाँ पे हमारे पास ए माइनस बी आएगा। ए यहाँ पे क्या है, थोड़ा सा हमारे पास ये अंडर रूट की फॉर्म में नहीं है, ये भी हमने आइडेंटिटी पढ़ी थी ना, जिसके अंदर हमारे पास क्या था, ऐसे था a plus b under root b और a minus under root b. तो जब इसको सोल्व किया था तो ए स्क्वायर माइनस बी आया था, ठीक है, क्योंकि यहाँ भी अपोजिट साइन है और यहाँ भी अपोजिट साइन है। हम इस टर्म में भी ले सकते हैं इस बात को, इस टर्म में भी ले सकते हैं, लेकिन इसमें तो बिल्कुल भी नहीं ले सकते, ठीक है। लेकिन जब जैसे ही हमने आइडेंटिटी से कंपेयर किया तो यहाँ पे अंडर रूट दोनों में नहीं है, एक में अंडर रूट था, ठीक है। तो इसका मतलब हमें हमारी ये वाली आइडेंटिटी यहाँ पे लगेगी। तो हम क्या करेंगे, ए स्क्वायर माइनस बी वाली लगाएंगे। तो यहाँ पे ए स्क्वायर, टू का स्क्वायर फोर, और बी का यहाँ पे क्या आएगा, बी कितना है हमारा यहाँ पे तीन, ठीक है, थ्री। तो यहाँ पे रख दिया हमने थ्री। तो यहाँ फोर में से थ्री गया, हमारे पास वन बचा। तो ये जो हमारी जो रैशनल नंबर था, जैसे ये one by two plus root three था, वो हमारा रैशनलाइज करने के बाद किसके इक्वल आया, टू माइनस रूट थ्री के। तो देखो ये कितनी सिंपल फॉर्म आ गई, वो डिवाइड की फॉर्म में था, वो कॉम्प्लिकेटेड बना रहा था उसको वैसे ही, ठीक है। तो अब ऐसे ही हमें और भी कुछ एग्जाम्पल दिए हुए हैं जो हमें रैशनलाइज करने हैं। जैसे कि अब हमारे पास जो नेक्स्ट एग्जाम्पल है वो है हमारा नाइनटीन एग्जाम्पल, जिसके अंदर टर्म दे रखी है five by root three minus root five. अब हमें इसको रैशनलाइज करना है, तो इसको रैशनलाइज करने के लिए क्या करेंगे, अपोजिट साइन से मल्टीप्लाई, टर्म सेम रहेंगी लेकिन अपोजिट साइन कर देंगे, यहाँ माइनस है तो यहाँ प्लस कर देंगे, ठीक है। अब ये वाली आइडेंटिटी अब अब लगेगी, ये वाली आइडेंटिटी ये पीछे वाली में तो ये लगी थी, अब क्या लगेगी, ये वाली आइडेंटिटी लगेगी, क्योंकि अब दोनों का रूट है हमारे पास। तो अब ये वाली लगाएंगे तो फाइव तो ऐसे कैसा रहेगा ये ऊपर वाला तो, और ये भी ऐसे कैसा रहेगा, under root three plus under root five. लेकिन जो ये नीचे वाली टर्म है इसके अंदर क्या आएगा, ए माइनस बी आएगा। तो ए हमारा यहाँ पे थ्री है और बी माइनस बी फाइव है। तो यहाँ से हमारे पास कैसी टर्म आएगी, नेगेटिव टर्म आएगी, क्योंकि हमारे पास फाइव बड़ा है ना, तो अगर जो चीज़ टर्म बड़ी होती है उसी का साइन बचता है, तो बड़ा फाइव है और फाइव हमारा नेगेटिव है, तो हमारी नेगेटिव टर्म आएगी। तो यहाँ से five root three plus root five और थ्री में से फाइव गया यहाँ पे माइनस टू, तो यहाँ से हमारे पास क्या आंसर आया, ये आएगा minus five by two under root three plus under root five, ऐसे करके लिख सकते हैं हम इसको, ठीक है। तो ये हमारी रैशनलाइज फॉर्म आ गई इस टर्म की। अब उसके बाद जो हमारा नेक्स्ट एग्जाम्पल है ट्वेंटी एग्जाम्पल, उसके अंदर भी ऐसे ही है रैशनलाइजेशन। अब मैंने आपको बता तो दिया ही, आप खुद भी ट्राई कर सकते हो वीडियो को बीच में पॉज करके। तो अब इसको रैशनलाइज करना है तो साइन चेंज करो और अपोजिट से मल्टीप्लाई करवाओ, ठीक है, अपोजिट साइन लो और फिर मल्टीप्लाई। तो यहाँ से हम अपोजिट साइन ले लिया हमने और इसकी मल्टीप्लाई करवा देंगे इसके साथ। तो यहाँ से ऊपर तो सेवन माइनस थ्री रूट टू ऐसे कैसा, और यहाँ पे a plus b a minus b. तो यहाँ पे देखो ये थोड़ा सा और अलग हो गया ना, तो इसमें दोनों के ऊपर रूट है और ना ये, ये वाली तो बिना रूट की है, लेकिन इसके ऊपर एक के ऊपर रूट है, एक के ऊपर नहीं। तो इसके अंदर हम क्या कर सकते हैं, मल्टीप्लाई करवा के भी लगा सकते हैं, ठीक है। लग तो वो भी आइडेंटिटी भी जाएगी, लेकिन वो आपको कंफ्यूज कर देगी, तो हम क्या करेंगे, डायरेक्ट मल्टीप्लाई करवा देंगे यहाँ से। तो देखो सेवन की सेवन के साथ फोर्टी नाइन, सेवन की इसके साथ माइनस सेवन कितना आएगा यहाँ पे ट्वेंटी वन रूट टू। फिर इसकी इसके साथ करवाएंगे तो यहाँ प्लस का ट्वेंटी वन रूट टू आएगा। जब इसकी इसके साथ करवाएंगे तो थ्री की थ्री के साथ करवाई तो नाइन आ गया, और अंडर रूट टू का स्क्वायर टू बनेगा, तो नाइन टू जा एट्टीन, तो यहाँ से बनेगा माइनस एट्टीन, तो इसके साथ ये कैंसिल। अब फोर्टी नाइन में से अगर एट्टीन माइनस करेंगे तो हमारे पास कितना बचेगा, फोर्टी नाइन में से अगर हम एट्टीन को माइनस कर देते हैं तो हमारे पास कितना बचेगा, वन थर्टी वन, ठीक है। तो हमारे पास कितना बच गया यहाँ से थर्टी वन, तो यहाँ पे हमारे डिवाइड में क्या टर्म आई, थर्टी वन आई, ठीक है। तो हम ऐसे करके भी कर सकते हैं। और अगर आपको ये आ, मतलब ये जो प्रॉपर्टी थी, आइडेंटिटी थी, ये यूज़ करनी थी तो आप ये भी लगा सकते थे, जैसे ए ये मान लिया, बी यहाँ पे हमारे पास क्या बनेगा फिर थ्री थ्री ज़ा नाइन, ये इसको अंडर रूट में लेके जाना पड़ेगा ना पहले हमें अंडर रूट की फॉर्म में बनाने के लिए। तो यहाँ से हमारे पास जब कोई चीज़ अगर मान लो पहले वो चीज़ बिना रूट की है, जैसे टू है, पहले ऐसे रख रहे हैं टू को, जब टू को हम क्या करें अंडर रूट टू अंडर रूट की फॉर्म में लिखना चाहें तो हम क्या लिखेंगे, अंडर रूट फोर लिखेंगे, क्योंकि अंडर रूट फोर ही टू का टू का इक्वल होता है, तो मीन्स उसका स्क्वायर करके अंडर रूट में लेके जा सकते हैं हम उसको। तो यहाँ पे भी क्या करेंगे, इसका स्क्वायर करेंगे थ्री का और फिर उसको अंडर रूट में भेज देंगे। ऐसे ही यहाँ से थ्री का स्क्वायर करेंगे और अंडर रूट में भेज देंगे। तो यहाँ पे क्या बनेगी हमारे पास जो टर्म बनेगी वन बाय सेवन प्लस ये नाइन हो जाएगा थ्री का स्क्वायर और टू, और ऐसे ही यहाँ पे seven minus nine into two under root, ऐसे ही यहाँ पे seven minus nine under root two, ठीक है। फिर इन दोनों को मल्टीप्लाई एट्टीन आ जाएगा। ये ऊपर वाले को तो चाहे ना भी करो क्योंकि उसके उसके अंदर तो कोई सॉल्यूशन निकालना ही नहीं, वो तो ऐसे का ऐसा ही है, उसको तो ऐसे ही रख लो आप, लेकिन नीचे वाले को चेंज करना ज़रूरी है अगर आपको ये आइडेंटिटी की फॉर्म में समझना है तो, ठीक है। अब ये आ गया, अब देखो ये बिल्कुल सही बन गई ना हमारे पास, a plus under root b, a minus under root b. तो अब यहाँ पे ये आइडेंटिटी लगा दो ए स्क्वायर माइनस बी वाली जो हमने अभी डिस्कस की। तो यहाँ पे ए हमारा क्या है, ऊपर वाली टर्म तो ऐसे कैसे, अब जो ए है वो सेवन है, सेवन का स्क्वायर ये आ गया। अब जो बी है वो कितना है एट्टीन, तो यहाँ पे माइनस एट्टीन, तो फोर्टी नाइन में से एट्टीन माइनस किया था हमने अभी, तो कितना बच गया था हमारे पास थर्टी वन, तो हमारे पास ये इसका सोल्यूशन है, ठीक है। तो ऐसे करके हम जो हमारे एग्जाम्पल हैं वो सारे हमने यहाँ पे सोल्व कर लिए। तो अब जो हम आगे हैं हमारे पास वो है एक्सरसाइज 1.5। अब हम वन बाय वन एक्सरसाइज 1.5 को वो करेंगे, सोल्व करेंगे। तो सबसे पहले उसके अंदर है classify the following number as rational और इरेशनल। जैसे हमने एग्जाम्पल में देखा था, जो फर्स्ट एग्जाम्पल था इस एक्सरसाइज का वो यही था, हमें चेक करना था कि नंबर हमारा रैशनल है या इरेशनल। तो यहाँ पे भी हम चेक करेंगे कि नंबर हमारा रैशनल आ रहा है या इरेशनल। तो अब उसमें सबसे पहले हमारे पास यहाँ पे 1.5 एक्सरसाइज स्टार्ट होती है। फर्स्ट क्वेश्चन का जो फर्स्ट पार्ट है यहाँ पे वो दे रखा है two minus under root five. अब टू तो हमारा टू ही है और अंडर रूट फाइव की हमने एग्जाम्पल में भी वैल्यू देखी थी two point two three six so on आगे चलती जा रही थी, ठीक है। तो यहाँ पे अगर वो वही वैल्यू यहाँ पे पुट करेंगे तो हमारे पास क्या आएगी two point two three six so on. जब इसमें से इसको माइनस करेंगे तो हमारे पास क्या आएगी, ये ये बड़ी टर्म है, ये छोटी टर्म है, तो यहाँ से हमारे पास बचेगा negative zero point two three six so on. तो एस ओ ऑन मीन्स यहाँ से हमें क्या मिला कि नॉन टर्मिनेटिंग है और नॉन अकरिंग है। तो नॉन टर्मिनेटिंग और नॉन अकरिंग किसकी पहचान होती है, हमारी जो Irrational नंबर होता है उसकी पहचान होती है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आएगा, ये हम हम लिखेंगे this is a irrational number, ठीक है। तो ये था हमारा फर्स्ट जो क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट था जो हमने सोल्व कर लिया वैल्यू पुट करके अंडर रूट फाइव की। तो कुछ वैल्यूज़ आपको यहाँ पे याद रखनी पड़ेगी, वही वैल्यूज़ हैं ज़्यादातर वही रिपीट होती रहती हैं, तो इसलिए कुछ वैल्यूज़ आपको याद रखनी ही पड़ेंगी। तो पहले हम देख लेते हैं यहाँ पे हमारी जो वैल्यूज़ हैं वो कौन कौन सी हैं जो हमें यहाँ पे याद रखनी पड़ेगी। तो वो जो वैल्यूज़ हैं जैसे हमारी अंडर रूट फाइव की हो गई ये two point two three six, under root two की जैसे हमने डिस्कस की थी one point one point four one one four आगे फाइव थ्री सिक्स था। फिर उसके बाद हमने जो एक अंडर रूट ट्वेंटी थ्री की कैलकुलेट की थी, अंडर रूट ट्वेंटी थ्री की जो वैल्यू आई थी हमारी वो कितनी आई थी, क्योंकि जो ट्वेंटी अंडर रूट ट्वेंटी थ्री था उसकी वैल्यू हमारी किसके बीच में एग्जिस्ट करती है, फोर और फाइव के स्क्वायर के बीच में एग्जिस्ट करती है, ठीक है। तो यहाँ पे अंडर रूट ट्वेंटी थ्री की वैल्यू हम हमारी क्या आई थी, four point seven six five seven eight something कुछ आई थी, सो ऑन ये चलती रहती है क्योंकि नॉन टर्मिनेटिंग होती है और Irrational नंबर है। ऐसे ही जो अंडर रूट सेवन होता है उसकी वैल्यू, और ये जो कुछ वैल्यूज़ हैं ये आपको कैलकुलेट करके याद रख करके रखनी चाहिए क्योंकि ये आपकी आ, हर बार यूटिलाइज होती रहेंगी, कहीं ना कहीं इनको इनका यूज़ होगा। जैसे पाई की वैल्यू है हमारे पास वो है three point one four one five so on, ठीक है। और इसके अलावा अगर हम देखें हमारे पास और कौन कौन सी टर्म्स पॉसिबल हैं, तो चलिए जो आगे हमारे पास आती रहेंगी हम यूज़ करते रहेंगे और उसके बारे में याद करते रहेंगे कि कौन कौन सी टर्म्स हैं हमारे हमें जो याद रखनी पड़ेंगी, ठीक है। तो अब हम चलते हैं हमारे जो सेकंड हमारा जो क्वेश्चन है इसका सेकंड पार्ट है, सेकंड पार्ट की तरफ। तो सेकंड पार्ट है हमारा यहाँ पे three plus under root twenty three minus under root twenty three. अब ये माइनस जब हम ब्रैकेट को ओपन करेंगे तो यहाँ पे तो प्लस ही है, साइन तो है नहीं इसके आगे कोई नेगेटिव। अगर नेगेटिव साइन होता फिर तो ये भी नेगेटिव हो जाता, ये भी हो जाता। अब तो यहाँ पे कोई माइनस का साइन है नहीं, तो ये ब्रैकेट है हमारी ऐसे ही ओपन हो जाएगी, twenty three minus root twenty three. तो ये एक प्लस का एक माइनस का, ये दोनों कैंसिल, तो यहाँ से हमारा आंसर क्या आया थ्री, और थ्री क्या है हमारा रैशनल नंबर है, क्योंकि थ्री के बाय में वन भी प्रेजेंट है जो हमने रिप्रेजेंट नहीं कर रखा, लेकिन वन प्रेजेंट है। तो ये पी बाई क्यू की फॉर्म में है, और ये ये क्या है हमारी टर्मिनेट है। तो टर्मिनेट हमारा किसका होता है, किसकी डेसिमल एक्सपेंशन होती है, टर्मिनेट हमारी रैशनल नंबर की होती है, ठीक है। तो यहाँ से हमारा जो ये ये जो हमारी टर्म है इसको हम लिखेंगे this is an this is an rational number, ठीक है। तो ये हमारा क्या है, एक रैशनल नंबर है। अब हम चेकिंग ही तो कर रहे हैं कि कौन सा नंबर हमारा रैशनल है और कौन सा हमारा इरेशनल है, ठीक है। अब इसके बाद जो हमारे पास नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है हमारे पास two root seven root seven root seven. अब मैंने आपको क्या बताया था, अगर हमारे पास कोई दो चीज़ भी मल्टीप्लाई में हो तो उनका स्क्वायर कर देते हैं हम, लेकिन यहाँ पे तो हमारे पास क्या है, दो से ज़्यादा मल्टीप्लाई में है, तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं टू रूट सेवन का स्क्वायर इन दोनों को कंबाइन करके, और ये रूट सेवन हमारा अलग से, तो इसका स्क्वायर इसके रूट के साथ कैंसिल हो जाएगा और टू सेवन जा फोर्टीन, तो यहाँ से फोर्टीन रूट सेवन आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से क्या आया हमारा फोर्टीन रूट सेवन। तो जो ये फोर्टीन रूट सेवन आया है हमारा, इसको हम ये क्या कर सकते हैं अब, ये ये यहाँ पे डिवाइड में है, यहाँ पे ये ये अंडर रूट नहीं है, ये सेवन का डिवाइड का साइन है हमारा, ये है two root seven divide seven root seven. तो अगर ऐसा है हमारे पास तो हम इसको कैसे करेंगे, ये two root seven by seven root seven. तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ रूट सेवन से रूट सेवन कैंसिल कर देंगे, तो हमारे पास क्या आंसर रहेगा टू बाई सेवन। और टू बाई सेवन को जब हम डेसिमल एक्सपेंशन में लेके आएंगे तो हमारे पास क्या आएगा, अगर हम डेसिमल एक्सपेंशन करें यहाँ से तो टू को अगर हम डिवाइड करते जाएंगे तो यहाँ पे हमारे पास क्या सोल्यूशन बनेगा। तो टू रख दिया हमने, सेवन से डिवाइड करना, ये जाएगा नहीं तो जीरो लगा दी, पॉइंट लगा दिया, जीरो उतार ली, सेवन टू जा फोर्टीन, तो यहाँ से हमारे पास सिक्स आ गया। फिर हमने क्या किया, जीरो उतार ली, फिर ये हमारा कितने पे आएगा, सेवन नाइन जा तो सिक्सटी थ्री होते हैं, लेकिन ये एट जा पे जाएगा, सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ से हमारे पास फोर बचेगा, फिर हमारा जीरो उतारेंगे, फिर हम हम ये जाएगा फाइव जा पे, तो फाइव जा पे थर्टी फाइव, थर्टी फाइव से यहाँ पे फिर फाइव, फिर फाइव आएगा, फाइव के पीछे फिर जीरो उतारेंगे ऐसे ही। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, आगे ये हमारा जैसे फाइव है तो यहाँ पे जीरो उतारेंगे तो ये जाएगा हमारा सेवन जा पे, तो फिर यहाँ पे हमारा इसमें से माइनस करने के बाद हमारे पास बचेगा वन, फिर जीरो उतारेंगे सेवन वन जा सेवन, फिर थ्री बचेगा, फिर जीरो उतारेंगे, फिर सेवन फोर सेवन फोर सेवन थ्री जा ट्वेंटी एट, ट्वेंटी वन और सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, फिर फोर जा पे जाएगा, फिर यहाँ पे टू बचेगा, ये तो सेम चीज़ आ गई। अब फिर दोबारा हमारा ये सेम रिपीट होने लग जाएगा। तो मीन्स यहाँ पे हम ऐसे लिख सकते हैं zero point two eight five seven one four one four, ठीक है, और फिर इसके ऊपर बार, क्योंकि ये दोबारा रिपीट होगा दोबारा पूरी डिवीज़न। तो इसका मतलब ये भी, ये कैसा हो गया हमारा यहाँ पे नॉन टर्मिनेटिंग, नॉन टर्मिनेटिंग तो है बट लेकिन ये साथ में क्या है यहाँ पे रीअकरिंग है। यहाँ पे क्या हो रही है रीअकरिंग, लेकिन Irrational नंबर में रीअकरिंग नहीं होती। तो यहाँ पे क्या थी रीअकरिंग हो रही है हमारी साथ में, क्योंकि ये जो नंबर हैं दोबारा आएंगे तो हम बोल रहे हैं इसको रीअकरिंग होएगी। तो इसका मतलब ये हमारा कैसा नंबर हुआ यहाँ पे, ये हमारा रैशनल नंबर हुआ। वैसे भी हम इसको रिप्रेजेंट तो कर ही रहे हैं Q by P by Q की फॉर्म में, और साथ में हमने यहाँ पे इसकी डेसिमल एक्सपेंशन भी चेक कर ली कि इसकी डेसिमल एक्सपेंशन नॉन टर्मिनेटिंग और रीअकरिंग आ रही है, तो इसका मतलब ये रैशनल नंबर है। अगर ये नॉन टर्मिनेटिंग और नॉन रीअकरिंग आती तो फिर ये कैसा होता है, Irrational नंबर होता है इसकी तरह, ठीक है। तो अब हम चलते हैं नेक्स्ट जो हमारा यहाँ पे क्वेश्चन दे रखा है उसकी तरफ। तो अब हम क्या करते हैं, यहाँ पे हमारे जो फोर्थ पार्ट है फर्स्ट क्वेश्चन का वो सोल्व कर लेते हैं। तो फोर्थ पार्ट में हमें दे रखा है यहाँ पे वन बाय रूट टू। तो अब हमें पता है, जैसे हम पीछे भी करके आए हैं, हमें पहले क्या करना पड़ेगा, इसको रैशनलाइज करना पड़ेगा। अभी एग्जाम्पल डिस्कस किए थे हमने थर्टीन थर्टीन से नहीं एटीन से आगे आगे जो हमने एग्जाम्पल डिस्कस किए हैं अभी, ठीक है। तो उसमें हमने रैशनलाइज कर रहे थे ताकि हमें पता लग जाए कि ये हमारा कैसा नंबर है, रैशनल नंबर है या Irrational नंबर। तो हम कर लेते हैं इसको रैशनलाइज। हमने किया था इसका अंडर रूट टू से मल्टीप्लाई, अंडर रूट टू से डिवाइड, तो ऊपर अंडर रूट टू नीचे under root two, under root two से मल्टीप्लाई करवाएंगे तो अंडर रूट टू का स्क्वायर आएगा, तो स्क्वायर से हमारा रूट कैंसिल हो जाएगा यहाँ पे और under root two by two आएगा। जब हम अंडर रूट टू की वैल्यू यहाँ पे पुट करें तो अंडर रूट टू की वैल्यू हमारी क्या आती है, one point four one four two, और इसके डिवाइड में सो ऑन ये चल रही होती है और डिवाइड में इसके टू भी है। तो जब इसको डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे आएगी zero point seven zero seven one so on, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे देखो जब हम इसको डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे पहले डिवाइड नहीं होगा तो जीरो लगा दिया, पॉइंट उतारी, फिर यहाँ पे जीरो लगी, तो फिर यहाँ पे टू सेवन जा, ये फोर ऊपर से फोर उतार लिया, जीरो नहीं उतारेंगे फोर उतारेंगे, तो सेवन फोर जा, टू सेवन जा फोर्टीन, तो फिर ये वन है, फिर नहीं जाएगा, फिर जीरो आएगा, फिर फोर उतारेंगे, फिर फोर सेवन जा पे, ठीक है। तो ऐसे करके आप डिवाइड करके भी चेक कर सकते हो इसको कि अगर हम इसको डिवाइड करते हैं टू से तो कितना आएगा हमारे पास। पहले पॉइंट लगेगा यहाँ पे, क्योंकि ये पॉइंट में दे रखी है ना यहाँ पे, पहले ये वन से तो डिवाइड होगा नहीं, फिर ये पॉइंट यहाँ पे रख देंगे हम, फिर इस ये फोर्टीन लेके चलेंगे तो फोर्टीन पे सेवन जा पे जाएगा, तो फिर यहाँ से वन आएगा, वन आएगा फिर नहीं जाएगा, फिर ऊपर से फोर उतारना पड़ेगा, फिर टू सेवन जा पे जाएगा, फिर फोर्टीन आएगा, फिर ऊपर से टू आएगा, फिर वन जा पे जाएगा, ठीक है। फिर आगे और भी टर्म्स है इसके अंदर जो हमने रिप्रेजेंट भी नहीं कर रखी, तो ऐसे ही ये भी आगे हमारा एक्सटेंड चलता रहेगा। तो ऐसे ही ये हमारी इसका क्या आएगा, ये हमारा कैसा है, नॉन टर्मिनेटिंग इसकी जो डेसिमल एक्सपेंशन आई वो कैसी आई, नॉन टर्मिनेटिंग और नॉन रिकरिंग, मीन्स रिपीटिंग भी नहीं हो रही यहाँ पे तो कोई चीज़, ठीक है। तो नॉन टर्मिनेटिंग और नॉन रिकरिंग किसकी होती है, हमारी इरेशनल नंबर की। तो हम इसको बोल सकते हैं कि ये हमारा क्या है, एक इरेशनल नंबर है, ठीक है। तो अब उसके बाद है हमारे पास टू पाई, टू पाई अब है तो ये हमारा फिफ्थ पार्ट। अब पाई की वैल्यू अभी हमने डिस्कस की थी कितनी होती है, one point three, sorry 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 ये होती है हमारी three point one four one five so on. तो जब इनकी मल्टीप्लाई करवाएंगे तो हमारे पास कितना आएगा, पीछे से मल्टीप्लाई करवाना स्टार्ट करते हैं तो टू फाइव ज़ा टेन, वन कैरी, टू वन ज़ा टू, टू और वन थ्री, टू फोर ज़ा एट, टू वन ज़ा टू पॉइंट टू थ्री ज़ा सिक्स, सो ऑन। और भी पॉइंट होंगे जिनके साथ भी मल्टीप्लाई कुछ ना कुछ आती होगी इसकी, ठीक है, जो हमारे पास नहीं है और हमें पता भी नहीं है आगे, क्योंकि इतना लेंथ ही तो हम याद भी नहीं रख सकते। तो यहाँ पे क्या आएगा, ये कैसा आया, ये भी नॉन टर्मिनेटिंग और नॉन रिकरिंग आया, ठीक है, जिसको हम एन टी और एन आर से रिप्रेजेंट कर देते हैं। तो इसका मतलब ये हमारा कैसा नंबर है, इरेशनल नंबर है, ठीक है। फिर उसके बाद हमारे पास है सेकंड क्वेश्चन। सेकंड क्वेश्चन में हमें क्या करना है, simplify each of the following expression. जो ये एक्सप्रेशन दे रखे हैं ये सोल्व करने हैं हमें आइडेंटिटी यूज़ करके, जो हमने अभी की थी, एग्जाम्पल भी डिस्कस किए थे उससे रिलेटेड, और वो आइडेंटिटी भी रिपीट की थी, ठीक है। तो अभी उनका यूज़ करके हम ये क्वेश्चन सोल्व करते हैं। तो जो फर्स्ट आइडेंटिटी है यहाँ पे सेकंड क्वेश्चन में, फर्स्ट जो एक्सप्रेशन है वो है थ्री रूट थ्री को मल्टीप्लाई करवाना है टू रूट टू से। अब ये हमारी कैसी आइडेंटिटी है, ये है A root B C plus root D. अगर हमें इसको कन्वर्ट करना है अंडर रूट में, इसमें ये ऐसी है, ऐसे पढ़ी है हमने आइडेंटिटी तो, ठीक है, अंडर रूट अंडर रूट वाली, लेकिन अब यहाँ तो अंडर रूट है ही नहीं, तो यहाँ पे अंडर रूट करना पड़ेगा। अब मैंने आपको बताया था अगर हम टू लिख रहे हैं तो उसको अंडर रूट फोर लिख सकते हैं, तो ऐसे ही अगर हम थ्री लिख रहे हैं तो इसको अंडर रूट नाइन लिख सकते हैं, तो हम इसको कन्वर्ट कर लेंगे under root nine plus under root three. ऐसे ही यहाँ से under root four plus under root two. अब क्या करेंगे, ये वाली आइडेंटिटी लगा देंगे। इस आइडेंटिटी का जो सोल्यूशन था वो क्या था, वो था under root A C under root A D under root B C under root B D, ठीक है। तो अब यहाँ लगा दो उसका, तो यहाँ पे आएगा under root nine into four, तो नाइन इंटू फोर, फिर इस इसकी इसके साथ करवाएंगे तो under root nine into two, फिर इसकी इसके साथ करवाएंगे तो under root three into four, फिर इसकी इसके साथ करवाएंगे तो यहाँ से आएगा under root three into two. फिर इनकी इनको सोल्व कर लेते हैं तो यहाँ से नाइन फोर जा थर्टी सिक्स होता है, under root thirty six, nine two जा एटीन, अंडर रूट एटीन, यहाँ से ट्वेल्व, अंडर रूट ट्वेल्व, ये सिक्स, अंडर रूट सिक्स। अब यहाँ पे हमारे क्या आएगा, इसको सोल्व करेंगे अगर, तो अब हमें पता है जो थर्टी सिक्स है, थर्टी सिक्स का तो यहाँ पे स्क्वायर पॉसिबल है ना, सिक्स सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स होता है, तो यहाँ तो इसको तो सिक्स लिख सकते हैं, लेकिन जो बाकी यहाँ पे टर्म्स रहती हैं इनमें से अगर कुछ कॉमन आए तो बाहर निकाल लो, अगर नहीं आता तो उसको छोड़ दो। अब जैसे यहाँ पे इसको नाइन टू जा लिख सकते हैं, तो ये नाइन किसका था, थ्री का था, तो इसको थ्री क्या लिख सकते हैं, थ्री अंडर रूट टू लिख सकते हैं, ठीक है, क्योंकि यहाँ से नाइन हमने दोबारा बाहर रख दिया, ठीक है, और यहाँ से हम टू बाहर रख सकते हैं इसमें से, तो हमने लिख दिया इसको टू अंडर रूट थ्री, और ये तो हमारा अंडर रूट सिक्स तो है ही, इसमें से तो कुछ भी कॉमन जाएगा नहीं, तो ये अंडर रूट सिक्स ही आएगा, ठीक है। तो ये था हमारा इसका सॉल्यूशन जो हमने आइडेंटिटी यूज़ करके किया। अगर हम इसको डायरेक्ट यूज़ कर, करते तो हम यहाँ से इसको हमें इस फॉर्म में लेके आने की ज़रूरत नहीं थी, हम क्या करते यहाँ से थ्री की मल्टीप्लाई टू से थ्री टू जा सिक्स, फिर थ्री की मल्टीप्लाई अंडर रूट टू से तो थ्री अंडर रूट टू, फिर अंडर रूट टू की थ्री की मल्टीप्लाई टू से तो टू अंडर रूट थ्री आना है तो टू अंडर रूट थ्री, फिर अंडर रूट थ्री की मल्टीप्लाई अंडर रूट टू से तो अंडर रूट सिक्स। तो यहाँ से डायरेक्ट आ जाता और आइडेंटिटी यूज़ करके हमने थोड़ा सा इसके अंदर मॉडिफाई करना पड़ा कि जो हमारा थ्री था उसको हमें अंडर रूट की फॉर्म में लिखना था, तो इसलिए हमने वहाँ पे अंडर रूट नाइन किया। पहले अंडर रूट नाइन करके मल्टीप्लाई करवाया, फिर उसको अंडर रूट नाइन को बाहर लेके भी आए जहाँ से सोल्व नहीं हो रहा था। यहाँ से तो सोल्व हो गया लेकिन यहाँ तो कोई बेनिफिट ही नहीं था उसका अंडर रूट अंदर लेके जाने का, इसलिए हमने यहाँ से अंडर रूट नाइन को बाहर रख लिया और अंडर रूट नाइन को जब रूट से बाहर रखते हैं तो वो थ्री आएगा, अगर रूट के अंदर रखेंगे थ्री को तो नाइन बन जाता है। मीन्स अगर अंडर रूट नाइन को थ्री रख सकते हैं और three under root three sorry three को अंडर रूट नाइन रख सकते हैं अगर कहीं पे ज़रूरत पड़े तो, ठीक है। जैसे हमने यहाँ पे टू और फोर का भी एग्जाम्पल लिया था ऐसे ही, ठीक है। तो ये था हमारा जो सेकंड क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट था जो हमने अच्छे से सोल्व कर लिया। अब उसके बाद है जो हमारे पास यहाँ पे थ्री प्लस अंडर रूट थ्री और थ्री माइनस अंडर रूट थ्री, ये हमारा जो सेकंड पार्ट है वो है। अब इसके अंदर आपको दिख रहा है कि हमारे पास कौन सी आइडेंटिटी है, ये ये है A plus under root B, A minus under root B, ठीक है। तो इसके लिए हमारे पास क्या फॉर्मूला था, ए स्क्वेयर माइनस बी। तो यहाँ पे ए हमारा थ्री है तो ए का स्क्वेयर हो जाएगा कितना, थ्री थ्री जा नाइन, और यहाँ पे अंडर रूट थ्री है, ये जो हमारी बी है वो थ्री है तो यहाँ पे थ्री रख देंगे, तो नाइन में से थ्री गए यहाँ पे सिक्स। तो आइडेंटिटी लगा के हमारा बिल्कुल एक स्टेप में ही क्वेश्चन सोल्व हो गया यहाँ पे, ठीक है। फिर उसके बाद है जो हमारे पास थर्ड जो एक्सप्रेशन दे रखा है इन्होंने, थर्ड एक्सप्रेशन है under root five plus under root two की पावर टू। तो ये अब कौन सी आइडेंटिटी हो गई यहाँ यहाँ पे हमारी वो स्क्वायर वाली under root A plus under root B का होल स्क्वायर, जिसको का स्क्वायर किसके इक्वल था हमारा यहाँ से A plus two under root A B plus B. तो यहाँ पे भी लगाएंगे तो इसका तो क्या आएगा ए, ए कितनी है यहाँ पे फाइव, ठीक है, क्योंकि ए तो यही है जो अंडर रूट के अंदर है, ठीक है। तो यहाँ पे ए फाइव है और बी हमारी टू है, तो यहाँ पे ए हमारी कितनी आई यहाँ पे, ये आ गई फाइव प्लस फिर टू। अब यहाँ पे अंडर रूट लगा के ए और बी का मल्टीप्लाई, फाइव टू जा टेन, तो ये टेन हो गया। अब उसके बाद यहाँ पे क्या है बी, तो बी कितना है टू, तो यहाँ पे रख दिया हमने टू। फाइव में टू ऐड करेंगे तो यहाँ पे हमारा कितना आएगा सेवन, और प्लस में टू अंडर रूट टेन। तो ऐसे करके हमने ये आइडेंटिटी यूज़ करके हमने इस जो एक्सप्रेशन है इसको भी सोल्व कर लिया, ठीक है। तो अब आगे है जो हमारा फोर्थ जो एक्सप्रेशन दे रखा है वो है under root five minus under root two और under root five plus under root two. अब ये कौन सी आइडेंटिटी है, under root a minus under root b और under root a plus under root b, ठीक है। ये कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि कौन सी आगे लिख रहे हैं कौन सी पीछे, तो उसका कोई चक्कर नहीं है, ठीक है। तो इसका सॉल्यूशन जब हमने देखा था तो हमारे पास इसका सॉल्यूशन था ए माइनस बी, ठीक है। तो यहाँ से भी ए माइनस बी, तो ए फाइव और बी हमारा टू, तो फाइव में से टू गया, यहाँ पे बचेगा थ्री, ठीक है। ये है हमारा सॉल्यूशन। इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं अंडर रूट ए का स्क्वायर माइनस अंडर रूट बी का स्क्वायर, और रूट से ये कैंसिल, तो वापस क्या आएगा, ये ए माइनस बी ही आएगा, ठीक है। ये इसका सोल्व करने का एक तरीका है ये भी। अब उसके बाद जो है हमारे पास थर्ड क्वेश्चन, थर्ड क्वेश्चन में क्या दे रखा है, recall pi is defined as the ratio of circumference of a circle to its diameter that is c by d. This means to contradict the fact pi is irrational number, how will you resolve this contradiction. अब यहाँ पे क्या बोला हुआ है कि अगर जो हमारा पाई है ना उसको हम क्या है सरकमफ्रेंस है जो हमारी सर्कल की जो सरकमफ्रेंस होती है और उसके डायमीटर की रेशो में लिख सकते हैं, और अगर वो ऐसा है हम उसको सी बाई डी की फॉर्म में लिख रहे हैं तो क्या फिर वो हमारा Irrational नंबर हुआ? तो जब हम उसको पी पी बाई क्यू की फॉर्म में तो रिप्रेजेंट कर ही नहीं सकते Irrational नंबर को, तो तो फिर ये ऐसे तो हमारा कॉन्ट्राडिक्शन हो जाएगा वो Irrational नंबर के साथ, मीन्स विरोध हो जाएगा ना। जो हम स्टेटमेंट बोलते हैं कि पाई हमारा Irrational नंबर है, लेकिन स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग वो Irrational नंबर हो गया, रैशनल नंबर हो गया, ठीक है। तो अब हमें वो चीज़ रिजोल्व करनी है प्रॉब्लम कि हाँ यहाँ पे कोई कॉन्ट्राडिक्शन आता नहीं है, ठीक है। तो हम इसको कैसे सोल्व करेंगे वो देख लेते हैं अब। तो यहाँ पे देखो यहाँ हम क्या बोलेंगे कि यहाँ पे हम कोई भी कॉन्ट्राडिक्शन है ही नहीं है। जब हम मेजर करते हैं किसी स्केल के ऊपर जो वैल्यूज़ होती हैं वो अप्रोक्सीमेट वैल्यू होती हैं, एग्जैक्ट वैल्यू होती ही नहीं है, ठीक है, never obtain an exact value. तो यहाँ पे क्या होएगा, हम ये बोल ही नहीं सकते कि जो सी और डी है वो हमारे Irrational नंबर होंगे। अगर वो Irrational नंबर नहीं होते तो पाई हमारा क्या होगा, तो we may not realise whether c और डी इज़ इरेशनल. तो हम रियलाइज़ ही नहीं कर पाते कभी कि ये हमारे रैशनल नंबर हैं या Irrational नंबर, लेकिन जब हम उसको सोल्व करते हैं तो हमारा वहाँ से क्या आता है, Irrational नंबर ही आता है। लेकिन तो मतलब ये मान के चल सकते हैं हम कि जो आ, हम सी और डी की गारंटी लेते कि वो हमारे रैशनल है या Irrational है, लेकिन जो हमारी पाई है वो हमेशा इरेशनल ही आती है उनको सोल्व करने के बाद, ठीक है। तो हमें वहाँ पता नहीं लगता कि हमारा सी और डी में से कौन हमारा इरेशनल है, ठीक है। तो अब यहाँ पे हम क्या कहेंगे कि यहाँ पे कॉन्ट्राडिक्शन का तो कोई है ही नहीं, देयर इज़ नो कॉन्ट्राडिक्शन, यहाँ तो कॉन्ट्राडिक्शन का सवाल ही नहीं उठता। तो फिर क्योंकि जो हम यहाँ पे वैल्यूज़ लेते हैं, ऑब्टेन करते हैं, वो अप्रोक्सीमेट वैल्यू होती है, एग्जैक्ट वैल्यू नहीं होती। तो जब एग्जैक्ट वैल्यू है ही नहीं वो, तो वहाँ पे हम सी और डी को कैसे बताएंगे कि वो इरेशनल है या रैशनल है, ठीक है। तो इसलिए हम क्या बोलेंगे कि जो हमारा पाई है वो एक इरेशनल नंबर है, उसको हम बाई बटे सात की फॉर्म में भी लिखते हैं, ठीक है, मतलब ट्वेंटी टू बाई सेवन, और जब उसको सोल्व करते हैं तो three point one four two eight five seven so on ऐसी कुछ आती है। और जो हमारी डेसिमल एक्सपेंशन है यहाँ से नॉन टर्मिनेटिंग है और नॉन रिकरिंग है, तो इसलिए ये हमारा क्या है, एक इरेशनल नंबर है, ठीक है। हम डेसिमल एक्सपेंशन की फॉर्म में इसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं। फिर उसके बाद है हमारे पास यहाँ पे जो है वो है represent under root nine point three on the number line. अब जैसे जो हमने लास्ट क्लास में जब हमने डिस्कस किया था कि अगर हम ज्योमेट्री पे हम पॉइंट्स को रिप्रेजेंट करें डेसिमल को, irrational numbers की डेसिमल एक्सपेंशन को, जैसे अंडर रूट थ्री पॉइंट फोर किया फाइव किया था हमने, तो ऐसे ही अब जो हमें करना है यहाँ पे वो करना है नाइन पॉइंट थ्री। तो इसके लिए अब हमें कुछ स्टेप्स फॉलो करने पड़ेंगे, जैसे लास्ट क्वेश्चन में भी किए थे। कैसे किया था हमने, वहाँ पे थ्री पॉइंट फाइव की लेंथ ली थी, फिर उसमें वन एक्स्ट्रा किया था, ठीक है। फिर उसके बाद हमने उसका मिड लिया, मिड लेने के बाद हमने वहाँ से एक सर्कल बनाया, सर्कल से जो वो पॉइंट होता है उसको मिट किया, तो वहाँ से हमारी वो लेंथ किसको रिप्रेजेंट कर रही थी, हमारी जो जो हमारी जिस नंबर को हम रिप्रेजेंट करना चाहते हैं उस नंबर को रिप्रेजेंट कर रही थी। और उसको हम वेरीफाई भी कर सकते हैं पाइथागोरस थ्योरम की हेल्प से, जो हमने लास्ट एग्जाम्पल में नहीं की थी, लेकिन अब करेंगे हम अच्छे से उसको, ठीक है। तो चलिए अब हम इसको वन बाय वन सोल्व करने की कोशिश करते हैं। तो पहले हम स्केल लेते हैं इसके लिए। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे नाइन पॉइंट थ्री के लिए सोल्व करना है, तो हम नाइन पॉइंट थ्री की ही डिस्टेंस लेंगे। तो हमने ये ले लिया यहाँ पे, हम नेक्स्ट पेज पे करते हैं एक सेकेंड। तो देखिए अब यहाँ पे क्या करेंगे हम, पहले नाइन पॉइंट जो थ्री है उसकी डिस्टेंस मेजर करनी है हमें, तो हम यहाँ से कर लेते हैं इसको नाइन पॉइंट थ्री। तो हमने ये ले लिया नाइन पॉइंट थ्री, कहाँ पे आएगा, यहाँ पे नाइन पॉइंट फाइव है, तो नाइन पॉइंट थ्री ये है हमारा यहाँ पे इस पॉइंट पे, और यहाँ से हमारा स्टार्ट है। तो ये हमारा स्टार्टिंग पॉइंट, ये हमारा यहाँ पे एंड पॉइंट। तो ये कितना है हमारा नाइन पॉइंट थ्री है, और हमने इसको नेमिंग दे दी यहाँ पे ए और बी की। अभी आपको सी शो नहीं हो रहा होगा, मैं अभी स्केच के साथ लिखूंगी तो आपको अच्छे से रिप्रेजेंट होगा ये चीज़, ठीक है। फिर उसके बाद हमें क्या करना है, यहाँ से वन सेंटीमीटर इंक्रीज़ करना है। तो वन सेंटीमीटर अगर हमें यहाँ से इंक्रीज़ करें तो यहाँ पे आएगा हमारा वन सेंटीमीटर। अब हमें क्या करना है, मिड पॉइंट लेना है। अब ये टोटल जो डिस्टेंस है यहाँ पे हमारी हो चुकी है, पहले ये नाइन पॉइंट थ्री थी लेकिन अब ये टेन पॉइंट थ्री हो गई। अब टेन पॉइंट थ्री का अगर हम हाफ करें तो टेन का फाइव फाइव और थ्री का वन पॉइंट फाइव, ठीक है। तो यहाँ से हमने क्या किया, फाइव फाइव कर लिया पहले।
तो यहाँ से फाइव ये हो गया, ठीक है। फिर उसके बाद हमें थ्री पॉइंट है हमारे पास, थ्री में से भी हाफ करना है, तो यहाँ से कुछ आएगा हमारे पास जो मिड पॉइंट आएगा, ठीक है। तो ये हमारा यहाँ पे मिड पॉइंट आ गया इस पोजीशन का। तो हम अब हम क्या करेंगे, अब हम तीनों इनको मेज़र करेंगे कि ये दोनों साइड से इक्वल भी है या नहीं। तो इसको हम आर्क कंपास की हेल्प से करेंगे इक्वल, ठीक है। तो ये देखो हमारा इक्वल आ रहा है बिल्कुल दोनों साइड से, ठीक है। तो अगर अब ये इक्वल है तो अब हमें क्या करना है, यहाँ से सेमी सर्कल ड्रॉ करना है। तो सेमी सर्कल ड्रॉ करेंगे तो यहाँ से ये ऐसे जाएगा और इसको ऐसे करके यहाँ पे मिट कर देंगे, तो ये हमारा सी के ऊपर मिट हो गया, ठीक है। अब यहाँ से क्या करना है, जो हमारा बी पॉइंट है, बी पॉइंट से हमें परपेंडिकुलर ड्रॉ करना है। ये हमारा बी पॉइंट है और यहाँ से हमने परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दिया। तो जो ये परपेंडिकुलर ड्रॉ किया, यही लाइन हमारी 9.3 को रिप्रेजेंट करेगी। अब इसको हम पाइथागोरस प्रमेय से भी वेरीफाई करेंगे, लेकिन पहले इसको हम डार्क कर लेते हैं। तो ये है हमारा यहाँ पे सर्कल जो हमने पेंसिल से बनाया, सेमी सर्कल। अब आपको अच्छे से नज़र आ रहा होगा ये, ठीक है, पहले आपको दिखाई भी नहीं दे रहा होगा। और ये है हमारी जो लाइन जो शो कर कर रही है हमारे nine point under root nine point three को। ये थी हमारे यहाँ पे, ये थी हमारी लाइन जो टेन पॉइंट थ्री की थी, और ये हमारा बी पॉइंट है और बी से ए तक ये हमारी नाइन पॉइंट थ्री की थी, ठीक है। और ये हमने एक सेंटीमीटर एक्स्ट्रा ली थी यहाँ पे, ये वाली, और टोटल हमारी ये हो गई थी टेन पॉइंट थ्री सेंटीमीटर। तो अब यहाँ से इसके अकॉर्डिंग हमारी ये वैल्यू आ गई। अब हमें क्या करना है, इसको वेरीफाई करना है हमारी जो पाइथागोरस थ्योरम है उसको अप्लाई करके। अब ड्रॉ तो हमने ये कर दिया, तो यहाँ पे जो हमारी क्या जो यहाँ पे फिगर बन गया हमारा, ये बन गया, इस पॉइंट को हम नाम दे, दे देते हैं डी। तो जो हमारा इस ये पॉइंट था हमारा ओ, तो जो ओ बी डी है ये हमारा क्या बन गया, यहाँ से एक राइट एंगल राइट एंगल बन गया यहाँ पे, ठीक है, मतलब नाइन्टी डिग्री का एंगल बन गया। तो अब अगर हम यहाँ से क्या करें, ओ को डी से मैच कर दें, यहाँ से ओ डी ओ डी बना दें, यहाँ से मिला दें इनको। तो ओ डी से मिलाने के बाद यहाँ पे हमारी जो ओ डी है ये क्या है, हमारी रेडियस है किसकी, सेमी सर्कल की, क्योंकि हमने यही तो रेडियस कंसीडर करके अब यहाँ से ड्रॉ करेंगे कोई लाइन तो ये भी सेम ही होएगी और यहाँ से भी हमें पता है रेडियस सेम रहती है एक सर्कल की। तो इसका मतलब ये हमारी कितनी थी टोटल टेन पॉइंट थ्री थी। तो टेन पॉइंट थ्री का अगर हम हाफ कर दें, ठीक है, तो वो हमारी रेडियस है यहाँ पे, उसी रेडियस को कंसीडर करके तो हमने सर्कल ड्रॉ किया। तो इसका मतलब यहाँ पे जो ओ डी है उस ओ डी को हम यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, ten point three by टू लिख सकते हैं। अगर हमारी O D ten point three by two है तो ओ सी क्या है यहाँ पे, ओ सी यहाँ से यहाँ तक की वो भी हमारी हाफ है, वो भी रेडियस के इक्वल है, तो ओ डी हमारी किसके इक्वल है, रेडियस के, तो वो भी हमारी ten point three by two है, ठीक है। तो अगर ऐसा है हमारे पास कि दोनों जो साइड हैं वो इक्वल हैं, तो यहाँ पे और बी सी की भी वैल्यू पता है हमें कि हमने खुद एक्सटेंड किया है ना वन सेंटीमीटर, कि जो बी सी है वो हमारी वन सेंटीमीटर की है। तो फिर हमें यहाँ पे अगर ओ बी निकालनी है तो ओ बी यहाँ पे कितनी आएगी हमारी, ओ बी हमारी क्या होगी, इस रेडियस में से हम वन माइनस कर देंगे तो यहाँ से हमारी ओ बी मिल जाएगी। तो हमारी ओ बी किसके इक्वल आएगी यहाँ से, ओ बी मीन्स ओ से लेके बी तक की डिस्टेंस, तो ओ सी में से माइनस करेंगे बी सी, ओ सी में से माइनस करेंगे बी सी, तो ओ सी क्या है हमारा यहाँ से ten point three by two, B C क्या है हमारा वन। तो अब अगर हम यहाँ से टू एल सी एम आएगा ten point three minus two by में टू, तो इसमें से ये टू माइनस गए तो एट पॉइंट थ्री बाई में टू, तो यहाँ पे कितना बचेगा हमारे पास, eight point three by two आ गया। अब हम क्या करेंगे, पाइथागोरस थ्योरम यूज़ करेंगे यहाँ पे और हम चेक करेंगे कि जो ओ डी का स्क्वायर है प्लस इक्वल आएगा B D square plus O D O B square. तो अब देखिए यहाँ पे जब ओ डी का स्क्वायर, ओ डी का स्क्वायर इक्वल आना चाहिए किसके, ओ बी के स्क्वायर के और यहाँ पे ओ डी के स्क्वायर के। अब हमारे पास वैल्यू किस किस की है, ओ डी की वैल्यू है हमारे पास, हम यहाँ पे ओ डी की वैल्यू रख देंगे तो ओ डी की वैल्यू कितनी है हमारे पास, सॉरी ये ओ बी और ये बी डी आएगा, ठीक है। तो अब ओ डी की वैल्यू कितनी है हमारे पास यहाँ पे ten point three by two, जो हमने यहाँ लिख भी रखी है, ठीक है। फिर उसके बाद है हमारे पास यहाँ बी डी की वैल्यू, तो बी डी की वैल्यू तो हमारे पास है ही नहीं, तो बी डी की वैल्यू हमें यहाँ पे कैलकुलेट करनी पड़ेगी। प्लस अब ओ बी की वैल्यू हमने अभी कैलकुलेट की है तो eight point three by two, तो एट पॉइंट थ्री बाई टू का स्क्वायर, जब हमें पता है कि लेंथ ये किसके इक्वल होता है, हाइपोटेन्यूज का square is equal to base square plus perpendicular square. तो अब हमें ये जो परपेंडिकुलर है उसकी वैल्यू यहाँ से कैलकुलेट करके दिखानी है कि हाँ ये इसके इक्वल आएगी, प्रूफ करना है। वैसे तो हमने बोल दिया इसको कि अंडर रूट नाइन पॉइंट थ्री के इक्वल है, लेकिन हमें कैलकुलेट भी करना पड़ेगा इसको। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो ये वाली जो टर्म है इसको हम इक्वल की दूसरी साइड लेके चले जाते हैं। तो यहाँ से हमारे पास क्या आएगा, टेन पॉइंट थ्री बाई टू का whole square minus eight point three by two का होल स्क्वायर इक्वल आएगा किसके, बी डी के स्क्वायर के। तो यहाँ से जब इसका टेन पॉइंट थ्री का होल स्क्वायर अगर हम देखें, यहाँ पे हमारे पास एक आइडेंटिटी बन गई ना, ये कौन सी आइडेंटिटी है ये हमारी, अगर आपको आ, समझ में आ रहा है तो यहाँ पे A square minus B square और A square minus B square को हम क्या लिख सकते हैं, A minus B into A plus B, ठीक है। तो अब हम ये इसको क्या करेंगे, इस फॉर्म में ओपन कर देंगे। तो यहाँ पे हमारे पास बनेगा ten point three by two minus eight point three by two दूसरी बनेगी ten point three by two plus eight point three by two. ये आसान रहेगी इसलिए ओपन किया ये ऐसे, नहीं तो इनके स्क्वायर ओपन करने पड़ते हैं हमें, ठीक है। तो यहाँ से अब क्या आया हमारे पास, ये जो टर्म आई है, अब क्या करेंगे, अब देखो इनके दोनों के बाय में टू है तो एलसीएम तो लेने की ज़रूरत नहीं, टू ही आएगा यहाँ से एलसीएम। और यहाँ से टेन पॉइंट थ्री में से एट पॉइंट थ्री माइनस करेंगे तो यहाँ से टू बचेगा, ठीक है, क्योंकि थ्री में से थ्री गया जीरो, टेन में से एट गया टू, तो यहाँ पे टू बचेगा। और ऐसे ही अगर हम इसमें देखें तो यहाँ से टेन टेन और एटीन तो टेन और एट तो एटीन हो गए, और पॉइंट थ्री पॉइंट थ्री में जो ऐड करेंगे तो सिक्स बनेगा, तो यहाँ पे बनेगा eighteen point six by two. Two से टू ये कैंसिल हो गया और इसको कैंसिल करेंगे तो ये आएगा टू नाइन ज़ा एटीन पॉइंट टू थ्री ज़ा सिक्स, तो ये आया नाइन पॉइंट थ्री। ये किसके इक्वल आई हमारी वैल्यू बी डी के, क्योंकि ये वाली टर्म तो हम उधर लेके चले गए थे, तो साइड में क्या रह गया था सिर्फ बी डी का स्क्वायर, तो ये किसके इक्वल आया बी डी के स्क्वायर के। लेकिन हमें चाहिए बी डी की वैल्यू, तो बी डी की अगर वैल्यू चाहिए तो इधर जाके वो क्या आएगी, अंडर रूट आ जाएगी, तो यहाँ से आएगा नाइन पॉइंट थ्री, ठीक है। तो अंडर रूट नाइन पॉइंट थ्री को रिप्रेजेंट कर रही है हमारी यहाँ पे बी डी। ये जो एक्सप्रेशन है ये हमने एग्जाम्पल में डिस्कस नहीं किया था, ठीक है, उस टाइम पे भूल गए थे उसका डिस्कस करना, लेकिन अब ये करना ज़रूरी था क्योंकि वेरीफाई करना पड़ता है यहाँ पे कि जो हमारी परपेंडिकुलर की डिस्टेंस है ये हमारी अंडर रूट नाइन पॉइंट थ्री आएगी या नहीं आएगी। अब आपको क्या काम करना है, जो आपके हमने एग्जाम्पल में अंडर रूट थ्री पॉइंट फाइव का देखा था उसके अंदर हमने ये नहीं सोल्व किया था, तो आप अब वो जो काम है वो आप करके सोल्व करके दो बताओगे मुझे कि आपका वो सोल्व होता है या नहीं, ठीक है। तो ये थी हमारी यहाँ पे आज कंप्लीट एक्सरसाइज जो हमने डिस्कस कर ली, हमारी जो 1.5 एक्सरसाइज है, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर भी क्लिक करना बिल्कुल मत भूलें, जिससे आपको मेरी वीडियोस की हर नई नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। और अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो इसको लाइक और अपने फ्रेंड्स के पास शेयर भी ज़रूर करें। और अभी आ, क्या है, हमारी जो ये एक्सरसाइज है ये 1.5 कंप्लीट नहीं हुई, अभी हमारा एक क्वेश्चन और रहता है यहाँ पे, फिफ्थ जो क्वेश्चन है हमारा उसके अंदर हमें रैशनलाइज करने हैं। जैसे हमने अभी एग्जाम्पल किए थे 18 के बाद, वैसे ही ये रैशनलाइज करने हैं। तो यहाँ पे जो फर्स्ट पार्ट है वो है वन बाय अंडर रूट सेवन। तो अब रैशनलाइज के लिए हमने क्या देखा था कि उसी जो डेनोमिनेटर होता है उसी से मल्टीप्लाई उसी से डिवाइड। अब यहाँ पे क्या होगा, ये अंडर रूट सेवन हो गया और यहाँ पे अंडर रूट सेवन का स्क्वायर, स्क्वायर के साथ यहाँ पे रूट कैंसिल, यहाँ पे बचेगा under root seven by seven. तो ये हमने इसको क्या कर दिया, रैशनलाइज कर दिया। अब उसके बाद जो है हमारे पास वो है सेकंड पॉइंट। सेकंड पॉइंट में हमारे पास है one by under root seven minus under root six, ठीक है। तो अब हम इसको रैशनलाइज करेंगे। इसके लिए हमने क्या देखा था कि जो हमारे पास साइन होता है उसको चेंज करना होता है हमें, और रीज़न भी हमने देख लिया था कि रीज़न क्या था, वो ईजिली पड़ जाता है हमें सोल्व करना। तो यहाँ से हमारे पास आया अंडर रूट सेवन plus under root six. लेकिन इस ये क्या बन गया हमारे पास, under root a minus under root b, under root a plus under root b का ये हमारे पास आइडेंटिटी बन गई, ठीक है। तो अब हम इसको सोल्व करते हैं तो यहाँ से हमारे पास क्या फॉर्मूला आता है, क्या देखा था हमने, ए माइनस बी आता है हमारे पास जो आइडेंटिटी के अकॉर्डिंग। तो हम अगर इसमें आइडेंटिटी लगाते हैं तो हमारे पास क्या बचेगा, under root seven plus under root six, यहाँ पे बचेगा सेवन माइनस सिक्स, सेवन में से सिक्स गया वन, तो ये किसके इक्वल आ गया वन। तो मीन्स आंसर हमारा direct under root seven plus under root six आ गया, ठीक है। अब उसके बाद जो थर्ड यहाँ पे हमारा पार्ट है, थर्ड पार्ट में हमें दिया हुआ है one by under root five plus under root two, तो इसके अंदर भी हमें साइन चेंज करने पड़ेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बनेगा, क्या लिखना पड़ेगा हमें, यहाँ पे प्लस है तो हम क्या करेंगे, अपोजिट साइन वाले से मल्टीप्लाई, अपोजिट साइन वाले से डिवाइड, तो यहाँ पे हमारे ऐसे होगा, ठीक है। तो अब ऊपर वाली टर्म तो सेम रहेगी हमारी, यहाँ पे भी under root five minus under root two, लेकिन जो नीचे वाली टर्म है वही बन गई a under root a plus under root b, under root a minus under root b. तो इसको सोल्व करते हैं तो यहाँ से आएगा हमारा ए माइनस बी, तो ए है हमारा फाइव और बी है हमारा टू, तो यहाँ से फाइव में से टू माइनस करेंगे तो हमारे पास क्या बचेगा, थ्री। तो ये हमारा आ गया थ्री। तो ये हमारा सॉल्यूशन हो गया किसका, इसका रैशनलाइज करने के बाद। अब उसके बाद जो हमारे पास लास्ट है जो इसका पार्ट, वो है one by under root seven minus two. तो अब इसको भी रैशनलाइज ऐसे ही करना पड़ेगा, तो इसको भी under root seven plus two, under root seven plus two. तो अब ये हमारी कौन सी फॉर्म है, ये है हमारी under root a minus b, under root b minus a. तो इसको सोल्व करेंगे अब, ठीक है, under root seven plus two. तो क्या करेंगे, पहले इसकी इसके साथ multiply, under root seven under root seven का स्क्वायर सेवन आएगा, फिर इसकी इसके साथ तो टू अंडर रूट सेवन आएगा, फिर इसकी इसके साथ तो माइनस का टू अंडर रूट सेवन आएगा, इसकी इसके साथ तो माइनस का फोर आएगा, इसके साथ ये कैंसिल हो गया, सेवन में से फोर गया थ्री, तो यहाँ से under root seven plus two by three बचेगा, ठीक है। तो ये था हमारा फिफ्थ क्वेश्चन जो अभी हमारा बीच में छूट गया था, तो हमने ये भी आज अभी सोल्व कर लिया। तो नेक्स्ट वीडियो में हम क्या करेंगे, जो 1.6 आपकी लास्ट एक्सरसाइज है उससे रिलेटेड जो आपके एग्जाम्पल दिए हुए हैं, कुछ उससे रिलेटेड कुछ प्रॉपर्टीज़ हैं वो सोल्व करेंगे, और पूरी जो हमारी 1.6 एक्सरसाइज है उसको कंप्लीट कर लेंगे नेक्स्ट क्लास में। तो I hope कि आज आपको यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, और अगर कोई प्रॉब्लम है तो आप डिस्क्रिप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हो। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर भी क्लिक करना बिल्कुल मत भूलें, जिससे आपको मेरी वीडियोस की हर नई नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट.